दोस्तों ये है मेरे पास Samsung Galaxy Watch four Classic L T E version, जिसमें आपकी कॉल्स वगैरह भी आ सकती हैं अगर आपका मोबाइल पास में ना हो या अगर मोबाइल स्विच ऑफ हो गया हो तो भी। तो आपने देखा होगा अभी ये काफ़ी टाइम से ऑफर में चल रही है अमेज़न पर और फ्लिपकार्ट पर, तो थोड़ा बहुत ऑफर अप डाउन होता रहता है। तो मैंने भी इसको ऑफर में लिया था, तो आज मुझे इसको यूज़ करते हुए पाँच महीने से ज़्यादा हो गए हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको इसका एक रिव्यू शेयर करने वाला हूँ कि कुछ लोग अगर इसको परचेज़ करने के बारे में सोच रहे हैं तो क्या उनको ये आज के टाइम में परचेज़ करनी चाहिए या नहीं चाहिए, और इसके अंदर क्या क्या कमी है, कुछ कमियां भी इसके अंदर है वो भी आपको ज़रूर से ज़रूर जाननी चाहिए इसको परचेज़ करने से पहले। वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि आपको इस Samsung Galaxy Watch four Classic L T version के बारे में सारी चीज़ें क्रिस्टल क्लियर हो सके और आपको डिसाइड करने में हेल्प हो कि आपको परचेस करनी चाहिए या नहीं। तो देर ना करते चलिए श्री गणेश करते हैं। तो देखिए मैं इस रिव्यू को काफ़ी शॉर्ट में ख़त्म करूँगा, ज़्यादा लंबा नहीं लेके जाऊँगा ताकि आपको छोटे में ही अच्छी जानकारी मिल जाए। तो अगर मैं इसकी घड़ी की बात करूँ, स्मार्ट वॉच की बात करूँ और बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ, तो बिल्ड क्वालिटी में मुझे स्मार्ट वॉच में कोई दिक्कत नहीं आई है। बिल्ड काफ़ी सॉलिड है, काफ़ी बार टकरा भी चुकी है, गिर भी चुकी है, अभी तक कहीं से कोई स्क्रैच वगैरह नहीं आई है। हाँ, कहीं पर हार्ड अगर बहुत ज़्यादा लग गई है दरवाजे में तो हल्का फुल्का पेंट उतरने का जो है मेरा इसमें जो इसका जो सर्कल है, ये जो घूमता है डायल, इसमें हल्का फुल्का देखने को मिलता है, वो जब ध्यान से देखेंगे तब देखने को मिलता है, बट वो काफ़ी हार्ड टकराई थी। अदरवाइज बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा मजबूत है, कहीं पर भी मुझे अभी तक बिल्ड से कोई शिकायत नहीं है स्मार्ट वॉच के अंदर। बात करें अगर इसकी स्ट्रैप की, स्ट्रैप से मुझे शिकायत है, मुझे इसका स्ट्रैप इतना अच्छा नहीं लगा है। यहाँ पर देख सकते हैं जो स्ट्रैप है इसमें यहाँ पर ये जो हिस्सा है ये कट गया लगाते लगाते, आप देख सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर इसमें डबल होल हो गया, यानी दो होल मिलके एक हो गया, तो बीच में कट गया था। तो लगाते लगाते यूज़ करते करते तो मुझे जो है स्ट्रैप थोड़ा वीक लगा है। पहनने में कोई दिक्कत नहीं थी कि कोई ईचिंग वगैरह हो रही हो, बहुत ज़्यादा पसीने आ रहे हो, परेशान कर रहा हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। बट मुझे क्वालिटी थोड़ी सी ऐसी लगी कि ये कट गया है यूज़ करते करते। हो सकता है मैं एक ही पॉइंट में ज़्यादा यूज़ कर रहा हूँ, ऑब्वियसली सब लोग एक ही पॉइंट में ही यूज़ करेंगे, तो उसमें यूज़ करते करते दो पॉइंट एक हो गया, कट गया है। अदरवाइज बिल्ड क्वालिटी में मुझे कोई शिकायत नहीं है, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। फीचर्स की बात करूं तो सारे के सारे जो मेन फीचर आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा ये दोस्तों वाटरप्रूफ है, आप पानी में आराम से इसको यूज़ कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। जिम में यूज़ कर सकते हैं, वहाँ भी कोई दिक्कत नहीं है। और जो लोग इसमें कॉलिंग के लिए परचेस करना चाहते हैं तो भाई वहाँ पर तो बहुत ज़बरदस्त एक्सपीरियंस आपको प्रोवाइड करेगी। ई सिम वगैरह नहीं लगता इसमें, आपके मोबाइल से ही आप इसको जो है सॉफ्टवेयर के थ्रू अपने स्मार्ट वॉच में एक्टिवेट कर सकते हैं अपने सिम को। तो जियो और एयरटेल का शायद इसके अंदर होता है, दूसरे होते कि नहीं होते मुझे इतना आइडिया नहीं है, बट जियो और एयरटेल इसमें हो जाते हैं, ये मुझे पता है। इसके अलावा किसी भी स्मार्टफोन में आप इसको यूज़ कर सकते हैं, इसके सारे फीचर आपको मिलेंगे, कुछ फीचर्स को छोड़ के। कुछ फीचर जैसे for example E C G feature हो गया, सैमसंग हेल्थ के कुछ फीचर हो गए, या फॉर एग्जांपल आपको टेम्परेचर चेक करना है, ये कुछ कुछ फीचर्स हैं जो रिस्ट्रिक्टेड हैं दूसरे एंड्रॉयड मोबाइल में एक्सेप्ट सैमसंग। तो सैमसंग की स्मार्ट वॉच है तो सैमसंग में इसके मैक्सिमम फीचर या सारे फीचर आप यूज़ कर पाएंगे। तो ये एक कमी मुझे देखने को मिली है कि आप सैमसंग में ही सारे फीचर यूज़ कर पाएंगे, खासकर ई सी जी और टेम्परेचर चेक और एक आध और फीचर है वो सैमसंग में ही जाके काम करते हैं। बट आप इसको हर एक स्मार्टफोन में यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा मैक्सिमम निन्यानवे परसेंट फीचर आप किसी भी स्मार्टफोन में यूज़ कर सकते हैं। मैं जिस स्मार्टफोन में यूज़ कर रहा हूँ वो वन प्लस का मोबाइल है, तो मुझे कोई भी शिकायत नहीं हुई है किसी भी चीज़ को लेके, चाहे इसमें मुझे कॉल अटेंड करनी हो, चाहे मुझे इसमें वॉइस रिकॉर्डिंग करनी हो, या इसमें मुझे गूगल क्रोम में जाके आप यूट्यूब वीडियोस भी देख सकते हैं। आपको कहीं पर भी कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी, सारे फीचर आप इसमें देख सकते हैं। मैक्सिमम स्पोर्ट्स मोड आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है, वहीं पर भी वहां पर भी मुझे कोई शिकायत इसके अंदर देखने को नहीं मिली है। इसके अलावा आप यहाँ पर प्ले स्टोर से different different watch face download कर सकते हैं, एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, प्ले स्टोर पे सपोर्ट करता है, और व्हाट्सएप आप इसमें अपना चला सकते हैं। तो ऑल ओवर सारे फीचर इसके अंदर हैं जिसको स्मार्ट वॉच बोला जाता है। तो एक्चुअल में ये एक स्मार्ट वॉच है, तो काफ़ी कम प्राइस में मिल रही है। तो मुझे इससे फिलहाल तक कोई भी शिकायत नहीं आई है, एक दो चीज़ों को छोड़ के। उसके बारे में अभी बात करूंगा कि क्या कुछ इसके अंदर मुझे कमी देखने को मिली है नहीं मिली है। कमी जैसे मैंने बोला कि सैमसंग के मोबाइल में ही सारे फीचर एक्टिवेट होते हैं, ई सी जी फीचर और टेम्परेचर चेक का फीचर और एक आध सैमसंग हेल्थ का फीचर, वो सब सैमसंग में चलते हैं। दूसरे अगर मैं कमी की बात करूँ तो इसमें जो है बैटरी आपको बैकअप कम मिलता है, ऊपर से स्लो चार्जिंग भी मिलती है। तो ये मुझे काफ़ी बड़ी एक समस्या दिखी है। हालांकि इसको समस्या भी नहीं बोलूँगा because ये इतनी महंगी स्मार्ट वॉच इतने कम दाम में मिल रही है, और जो ब्रांडेड स्मार्ट वॉच होती है उसमें नॉर्मली आपको बैटरी बैकअप कम ही देखने को मिलता है, एक दिन का ही मुश्किल से आपको देखने को मिलता है, चाहे आप एप्पल की देख लो या कोई भी सैमसंग की स्मार्ट वॉच देख लो, लगभग इतना ही देखने को मिलता है। तो इसके अगर बैटरी बैकअप की अगर मैं बात करूँ तो लगभग अगर आप सुबह इसको चार्ज करते हैं तो शाम को छः सात बजे आपको इसको चार्ज लगाना पड़ेगा। और मैं तो बोलूँगा कि जब भी आप देखिए दोपहर में कुछ ना कुछ काम तो करते हैं, फॉर एग्जांपल आप जो है फ्रेश होने जाते हैं, नहाने जाते हैं, या आप खाना खाते हैं, लंच करते हैं, ब्रेकफास्ट करते हैं, या आप जिम जाते हैं, उस टाइम में आप दोबारा से इसको चार्ज लगा दीजिए तो आपका एक दिन आपका आराम से निकल जाएगा, पता भी नहीं चलेगा। अगर आप इसमें जो है कुछ कुछ फीचर ऑफ कर देते हैं तो आपका पूरा एक दिन का बैकअप निकाल देती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल बार बार रिस्ट को हम ऐसे करते हैं तो इसका जो है डायल ऑन हो जाता है, जो है स्क्रीन ऑन हो जाती है, उसको आप बंद कर दें। तो इस टाइप के कुछ फीचर अगर आप बंद कर देते हैं, या बैकग्राउंड में आपके कुछ जो मॉनिटरिंग चल रही है उसको अगर आप बंद कर दें, वाईफाई अगर आप बंद करके रखें, मोबाइल डाटा बंद करके रखें, कुछ कुछ फीचर है जो अगर आप बंद करके रखेंगे तो आपका बैटरी बैकअप इंक्रीज हो जाता है। और फॉर एग्जांपल आप ट्रेन वगैरह में जा रहे हैं तो इसका पावर सेविंग मोड आप ऑन कर सकते हैं, वहां पर इसके मैक्सिमम फीचर बंद हो जाते हैं, तो लंबा बैटरी बैकअप आपको देखने को मिलता है। तो इस तरीके से आप अपने यूज़ के अकॉर्डिंग इसके बैटरी बैकअप को मैनेज कर सकते हैं। बट हाँ, ये एक कमी है कि इसमें बैटरी स्लो चार्ज होते हैं, काफ़ी लंबा टाइम ले लेती है चार्ज होने में। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो मैंने इसके रिव्यू में फेस की हैं, तो मुझे लगा आपको बता दूं क्योंकि बहुत लोग इसको परचेस करने के बारे में सोच रहे होंगे। तो फाइनल अगर वर्डिक्ट की बात करूँ क्या आपको बाय करनी चाहिए नहीं चाहिए, तो भाई अगर आप एक प्रॉपर स्मार्ट वॉच ढूंढ रहे हैं तो ये आपके लिए बेस्ट चॉइस हो सकती है, क्योंकि इतने कम प्राइस में आपको कोई भी स्मार्ट वॉच देखने को नहीं मिलेगी। जो फीचर ये प्रोवाइड करती है, जो एक्चुअल फीचर होने चाहिए स्मार्ट वॉच में, सारे के सारे आपको यहाँ पर दिखाई देते हैं। और फोन के मामले में तो भाई ये बहुत काम किए हैं। बहुत बार ऐसा होता है मेरा मोबाइल फोन ऑफ हो जाता है, मैं घर में भूल जाता हूँ, बाइक पर चला जाता हूँ या जानबूझ के छोड़ के चला जाता हूँ, तो मेरे सारे काम मेरे इस जो है स्मार्ट वॉच में हो जाते हैं।
मैं इससे मैसेज भी कर सकता हूँ, व्हाट्सएप भी कर सकता हूँ, कॉल अटेंड कर सकता हूँ, वॉइस नोट भेज सकता हूँ। तो मुझे कहीं पर भी कोई इसमें शिकायत देखने को नहीं मिली है। बिक्सबी आप इसमें एक्टिवेट कर सकते हैं, गूगल असिस्टेंट एक्टिवेट कर सकते हैं, सारे फीचर आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं भाई, जो प्रॉपर स्मार्ट वॉच में होनी चाहिए। और एक टाइम में महंगी थी तो अभी कम दाम में आ गया, तो प्रॉपर स्मार्ट वॉच तो पहले से ही है। तो डेफिनेटली आप इसको बाय कर सकते हैं। फ्लिपकार्ट में और अमेजोन में देखने को मिलती है, तो थोड़ा बहुत अप डाउन रेट होता रहता है। दोनों का ही लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, अमेजोन और फ्लिपकार्ट का। और जहां पर भी आपको सस्ता मिले दोनों लिंक को चेक कर लेना, वहां से आप इसको डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। फुल रिकमेंडेड है भाई मेरी तरफ से, अगर आप एक स्मार्ट वॉच ढूंढ रहे हैं टेन थाउजेंड के आसपास। और कई बार तो इसका प्राइस आपको साढ़े आठ हज़ार तक भी देखने को मिलेगा, उसके लिए आप वेट कर सकते हैं। वो किसी बैंक के जो डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड पर ऑफर आपको देखने को मिलेगा तब मिलता है। फिलहाल कोई खास ऑफर नहीं चल रहा है, तो अभी आपको लगभग साढ़े दस हज़ार या दस हज़ार के देखने को मिल रही है, बट ये फुल्ली रिकमेंडेड है, डेफिनेटली आप इसको बाय कर सकते हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, कुछ आपको हेल्प मिली होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों जरूर कीजिए ताकि इसी टाइप की इन्फॉर्मेशनल वीडियोस आपको फ्यूचर में मिलते रहे। सो इसी इन्फॉर्मेशन के साथ गुड बाय।